नमस्कार, स्वागत है आपका हमारा उत्तर प्रदेश, माफ कीजिएगा, हमारे मध्य प्रदेश के बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ यशी शुक्ला। रुख करेंगे खबरों का, लेकिन इससे पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। शिवराज सरकार ने एक क्लिक में 56 लाख छात्रों को दी बड़ी सौगात। राज्य सरकार का एक और बड़ा निर्णय, चौथी बार इंदौर सबसे स्वच्छ शहर। सर्वेक्षण में इंदौर चौथे नंबर पर। भोपाल में IT की सबसे बड़ी छापेमारी। थम नहीं रहा जानलेवा कोरोना का प्रसार, लगातार बढ़ते जा रहे कोरोना के मरीज। कोरोना के कारण गणेश उत्सव मनाने पर ग्रहण, शासन ने किया गणेश पंडाल लगाने से मना, मूर्तिकारों के सामने आया रोजी रोटी का संकट।
आप देख रहे हैं KNews, खबरों का सारथी।
और बढ़ेंगे खबरों में। उपचुनाव से पहले मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार ने एक और बड़ा ऐलान किया है। प्रदेश सरकार 1 सितंबर से प्रदेश के सभी गरीब परिवारों को 1 रुपए किलो की दर से राशन देगी। इन लोगों को 1 रुपए किलो गेहूं, चावल और नमक मिलेगा। प्रति व्यक्ति हर महीने 5 किलो उचित मूल्य राशन दिया जाएगा। सरकार के इस निर्णय से प्रदेश के लाखों गरीब परिवारों को लाभ मिलेगा। देखिए रिपोर्ट।
शिवराज सरकार का बड़ा ऐलान। उपचुनाव से पहले प्रदेश की जनता के लिए ऐलान। 1 रुपए किलो मिलेगा गेहूं, चावल और नमक। 1 सितंबर से हर गरीब को मिलेगा फायदा। हर महीने 5 किलो राशन ले सकेगा। राशन ऐप और पोर्टल से मिलेगी पात्रता पर्ची। किसी भी सरकारी दुकान से ले सकेंगे राशन। उपचुनाव से पहले मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार ने एक और बड़ा ऐलान किया है। प्रदेश सरकार 1 सितंबर से प्रदेश के सभी गरीब परिवारों को 1 रुपए किलो की दर से राशन देगी। इन लोगों को 1 रुपए किलो गेहूं, चावल और नमक मिलेगा। प्रति व्यक्ति हर महीने 5 किलो उचित मूल्य राशन दिया जाएगा। सरकार के इस निर्णय से प्रदेश के लाखों गरीब परिवारों को लाभ मिलेगा।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सभी कलेक्टर्स को निर्देश दिए हैं कि वो 1 सितंबर से पहले हर हितग्राही के घर पात्रता पर्ची पहुंचवा दे, ताकि उन्हें समय से राशन मिलना शुरू हो जाए। One nation one ration card योजना के तहत अब हितग्राही किसी भी सरकारी राशन दुकान से राशन ले सकता है। राशन लेने के लिए हर हितग्राही के पास आधार कार्ड होना जरूरी है। प्रत्येक हितग्राही अपने पास की दुकान पर आधार कार्ड दिखवाकर उसकी एंट्री करवा सकता है। राशन वितरण प्रणाली से जुड़े कुछ फैक्ट। गरीब परिवारों की खाद्य सुरक्षा के लिए 37 लाख नए हितग्राहियों को पात्रता पर्ची भरने के निर्देश। 15 अगस्त 2020 तक 18.30 लाख पात्रता पर्ची जारी। 31 अगस्त 2020 तक शेष हितग्राहियों के नाम सूची में जोड़कर पात्रता पर्ची जारी होगी। हितग्राहियों के लिए M ration Mitra app portal तैयार। हितग्राही स्वयं अपनी पात्रता पर्ची का प्रिंट निकाल सकेंगे। नवीन पात्रता पर्चीधारी हितग्राहियों को 1 सितंबर से राशन सामग्री का वितरण। NFS अंतर्गत प्रति सदस्य 5 किलो खाद्यान्न 1 रुपए किलो की दर से। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत नवंबर तक प्रति सदस्य 5 किलोग्राम खाद्यान्न निःशुल्क। प्रति परिवार 1 किलो आयोडाइज नमक 1 रुपए किलो दर से। प्रति परिवार 1.5 लीटर केरोसिन कलेक्टर की ओर से तय दर पर। नए हितग्राही किसी भी उचित मूल्य दुकान से राशन ले सकेंगे।
सदस्य को 1 रुपया किलो गेहूं, चावल और नमक मिलने लगे। और आज वो सपना साकार हो रहा है, संकल्प पूरा हो रहा है। ऐसे परिवार हमने पूरी सूची निकाली तो उनकी संख्या है 37 लाख। अब ये 37 लाख भाई और बहन, जिनमें से लगभग 5 लाख बाद में आए कोरोना बीमारी के कारण बाहर से लौट गए, उनको भी हमने निःशुल्क राशन देना प्रारंभ किया था कोरोना के संकट में।
ये छूटे हुए भाई बहन जिनको एक नियम के कारण, क्योंकि गरीब परिवारों की उच्चतम सीमा तय थी कि इससे ज्यादा परिवारों को नहीं देंगे, परिवार बढ़ गए तो किसी का क्या कसूर भाई। अगर वो गरीब है और पात्रता में आ रहा तो उसको मिलना चाहिए राशन। अब उन सभी परिवारों को इस योजना के अंतर्गत 1 रुपया किलो गेहूं, चावल, 1 रुपया किलो नमक, 1.5 लीटर केरोसिन ये देना शुरू किया जाएगा 1 सितंबर से।
बता दें कि शिवराज सरकार गरीब परिवारों को सिर्फ 1 रुपए किलो गेहूं, चावल और नमक देगी। सरकार की इस फैसले से प्रदेश के लाखों गरीब परिवारों को फायदा मिलेगा। सीएम शिवराज ने सभी कलेक्टर्स को निर्देश दिए हैं कि वो अपने अपने जिलों में सभी नए हितग्राहियों को 31 अगस्त तक पात्रता पर्चियां जारी करने की व्यवस्था करें, जिससे 1 सितंबर से उन्हें राशन मिलने लगे। बता दें कि हितग्राही one nation one ration card योजना के तहत किसी भी सरकारी दुकान से राशन ले सकते हैं। हालांकि राशन लेने के लिए सभी हितग्राहियों के पास आधार कार्ड का होना अनिवार्य रखा गया है। Special desk report, KNews India.
स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 अवार्ड में केंद्रीय नगरीय विकास एवं आवास मंत्री हरदीप सिंह पुरी इंदौर को देश के सबसे स्वच्छ शहर का खिताब दिया गया और इसी के साथ इंदौर ने चौथी बार देश के सबसे स्वच्छ शहर होने का गौरव प्राप्त किया। स्वच्छता में इंदौर का चौका लगाने की घोषणा होने के बाद शहर के सभी लोग, नगर निगम कर्मचारियों में खुशी छा गई। भोपाल में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में शामिल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह, इंदौर की महापौर मालिनी गौर, इंदौर कलेक्टर समेत अन्य अधिकारी शामिल हुए। चौथी बार मिला अवार्ड उन सभी सफाई कर्मचारियों की मेहनत का नतीजा है जो लगातार शहर को स्वच्छ रखने के काम में जुटे रहते हैं। ऐसे इनकी मेहनत से शहर फिर नंबर 1 बना है।
और पूरी टीम को बधाई देता हूं। स्वच्छता इंदौर का स्वभाव है। इंदौर की जनता ने गंदगी को भगा दिया है और स्वच्छता इंदौर की सभ्यता बन गई है और इसलिए गंदगी और कचरा ये कभी भी इंदौर और इंदौर की जनता बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं इंदौर की जनता को बहुत बधाई देता हूं, हृदय से अभिनंदन करता हूं। दुनिया में उन्होंने एक नया स्थान बनाया है। अब केवल देश से नहीं, दुनिया से स्वच्छता का पाठ पढ़ने सीखने अगर लोग कहीं आते हैं तो इंदौर आते हैं। टॉप 100 शहरों में से 20 मतलब 100 में से 20 शहर मध्य प्रदेश के हैं। खुशी की बात है कि खरगोन 5वें नंबर पर, उज्जैन 12वें स्थान पर, बुरहानपुर 14वें पर, सिंगरौली 15वें पर, छिंदवाड़ा 16वें पर, खंडवा 21वें पर है, पीथमपुर 23, कटनी 24 और देवास 29। हमारे छोटे शहरों ने भी शाहगंज, कांटाफोड़, महू कैंट जैसे शहरों ने भी स्वच्छता सर्वेक्षण में पुरस्कार पाया है और अपना विशिष्ट स्थान बनाया है। मैं वहां की जनता को भी हृदय से बधाई देता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं।
कोरोना काल में स्कूल कॉलेज बंद हैं, ऐसे हालात में शिवराज सरकार छात्रों की मदद के लिए आगे आई है। सरकार ने एक बार फिर छात्रों के खाते में 137 करोड़ रुपए ट्रांसफर किए हैं। गुरुवार को एमपी सरकार ने कक्षा 1 से 8वीं तक के 56,80,000 बच्चों को खाद्य सुरक्षा भत्ते के 137 करोड़ 66 लाख रुपए उनके खाते में डाले हैं। मिड डे मील बनाने वाले 2,10,000 रसोइयों के लिए भी 42 करोड़ रुपए भेज दिए गए हैं। इस मौके पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने छात्रों को संबोधित भी किया। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में स्कूल बंद है और आगे कब खुलेंगे यह भी बताया नहीं जा सकता। सरकार ने बच्चों की पढ़ाई की ऑनलाइन और रेडियो कार्यक्रमों के जरिए व्यवस्था की है। इसके साथ ही कक्षा 1 से 8 तक के बच्चों के मिड डे मील के लिए उनके घर पर ही खाद्यान्न पहुंचाया जा रहा है। खाद्य सुरक्षा भत्ते का पैसा भी उनके खातों में भिजवाया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने बच्चों को एकलव्य वीर बालक की कहानी सुनाई। उन्होंने कहा कि एकलव्य पढ़ाई करने गुरुकुल नहीं जा सका तो उसने अपने गुरु की मिट्टी की मूर्ति बनाकर धनुष विद्या का अभ्यास किया, श्रेष्ठ धनुर्धर बन गया। इसी प्रकार आप भी स्कूल नहीं जा पा रहे हैं तो क्या हुआ, घर पर बैठकर ही एकाग्रता से पढ़ाई करें। आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। पढ़ाई का सामान आपके पास ऑनलाइन पहुंचाया जा रहा है, साथ ही मोबाइल पर शिक्षक आपके प्रश्नों के उत्तर भी देंगे।
आजादी के 73 साल बाद भी विदिशा जिले के नटेरन तहसील के ग्राम बेलानारा की तस्वीर नहीं बदली, जहां आज भी खटिया पर सिस्टम कांधे के सहारे चलायमान है। जिम्मेदार अधिकारी जांच की मांग का रोना रोकर बच निकलने की चेष्टा करते हैं। अगर आप विदिशा जिले के इस बेलानारा गांव की तस्वीर देख लेंगे तो यहां जिंदगी सरपट नहीं दौड़ रही है, बल्कि तिल तिल कर मरने को मजबूर है। इस गांव में दूर दूर तक आपको कहीं नजर नहीं आएंगे। ग्रामीणों की माने तो यहाँ ना तो गरीबों के लिए कुटीर बनी है, ना ही पेयजल की कोई समुचित व्यवस्था है। आज भी किसी बीमार व्यक्ति को, प्रसव वाली महिला हो, खटिया पर लिटाकर चार लोग कंधे पर लाद कर इलाज के लिए ले जाते हैं और इस दौरान कभी कभी हादसा भी हो जाता है।
जी, आपके द्वारा भी मेरे संज्ञान में लाया और आपने वीडियो भी दिखाया कि वहाँ पे रोड नहीं है। अभी शासन से खेत सड़क और सुदूर सड़कों की अनुमति इस वर्ष से मिल रही है और हम लोग इसमें जांच करा लेंगे। अगर सुदूर सड़क जो ग्रामीण विकास विभाग से बन सकती है तो हम लोग उसको बनवा देंगे और अगर कोई अन्य विभाग से अगर सड़क बन सकती है वो भी दिखवा देंगे।
सिलवानी में बरसों पुराने तालाब पर एक व्यक्ति द्वारा कब्जा कर लिया गया, जबकि एक व्यक्ति ने सरकारी भूमि पर कब्जा कर लिया। पंचायत द्वारा तालाब निर्माण कर उस पर बंधान डाला गया। उस बंधान को भी उस व्यक्ति द्वारा नष्ट कर दिया गया और अब लोगों के घरों में पानी घुस रहा है। इस बात को लेकर ग्रामीणों ने एसडीएम संघमित्रा बौद्ध को ज्ञापन दिया और मामले पर कार्रवाई की मांग की। ग्यारसपुर के कस्बा हैदरगढ़ झोलाछाप डॉक्टर की क्लिनिक को सील कर दिया गया है। बता दें आपको कि जिला कलेक्टर ने सख्त आदेश दिए कि स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को क्षेत्र में झोलाछाप डॉक्टर क्लिनिक संचालित की जा रही है, उनके ऊपर कड़ी कार्रवाई की जाए। उसी का असर देखते हुए ग्यारसपुर के हैदरगढ़ में नायब तहसीलदार सृष्टि श्रीवास्तव एवं डॉक्टर नत्थी अहिरवार की मौजूदगी में कार्रवाई की गई है।
हमें कलेक्टर सर के निर्देश थे कि जो भी झोला छाप डॉक्टर्स हैं उन पर कार्रवाई की जाए। तो आज हमने कार्रवाई की, हालांकि हम दो पर ही कर पाए, बाकी सभी उनको सूचना लगी होगी तो नहीं मिले, तो दो पर कार्रवाई की गई है।
आपने दाल में काला तो सुना होगा, लेकिन यहाँ सफेद चावल को काला कर देने का मामला सामने आया। मामला विदिशा जिले के लटेरी तहसील का है, जहां सफेद चावल में लोगों को काला नजर आ रहा है। दरअसल मामला इस प्रकार है कि 13 और 14 अगस्त की रात को पुलिस ने संदेह के चलते एक ट्रक को जब्त किया था, जिसमें 317 क्विंटल चावल भरा हुआ था। सुबह पुलिस ने ट्रक को राजस्व विभाग के हवाले कर दिया। उधर राजस्व विभाग ने मामले की जांच खाद्य विभाग के अधिकारी जेएसओ स्मिता गुप्ता को सौंप दी। अब जेएसओ की जांच पर सवाल खड़े हो रहे हैं। जेएसओ ने जांच रिपोर्ट एसडीएम को सौंपी है।
संदेह के आधार पर उसे पकड़ा जाता है, लेकिन है ना कोई ठोस कार्रवाई किए बिना ही उसे छोड़ दिया जाता है। लगभग 300 कुंटल चावल से भरा हुआ ट्रक बिना किसी ठोस कार्रवाई के छोड़ दिया गया। क्या कहना चाहेंगे?
इस संबंध में मुझे अभी अभी ज्ञात हुआ है और निश्चित रूप से मैं माननीय विधायक महोदय को भी संज्ञान में लाना चाहूंगा और इससे संबंधित अधिकारियों से भी इस संबंध में बात करेंगे और अगर इस मामले में कोई दोषी है तो निश्चित रूप से उनके खिलाफ।
उसको थाना प्रभारी महोदय द्वारा पकड़ा गया था रात्रि में 2:30 बजे शायद 13 तारीख को।
जी।
और दूसरे दिन अनुविभागीय अधिकारी द्वारा मुझे जांच करने के लिए बुलाया गया था कि उसको देख लीजिए कि कैसा है, का है का मतलब कैसे जा रहा है ट्रक वगैरह चावल से भरा हुआ। तो उसमें बिल वगैरह देखे गए। उसके बाद जो नान के प्रभारी हैं और वेयर हाउस के प्रभारी हैं, दोनों को बुलाया गया।
चंदेरी से लगभग 14 किलोमीटर दूर बेतवा नदी पर बने बांध के सुबह 6 गेट खोले गए। आसपास के क्षेत्र में लगातार हो रही बारिश से पानी का जलस्तर बढ़ने से गेटों को खोलना पड़ा, जिससे 1 लाख क्यूसेक पानी छोड़ा जा रहा है। इसी के आसपास के गांव को अलर्ट पर रखा गया है। यदि बारिश लगातार होती रही तो Uttar Pradesh और मध्य प्रदेश को जोड़ने वाला पुल भी डूबने की संभावना है, जिसको देखते हुए प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद है।
विदिशा के लटेरी में राजस्व विभाग, नगर परिषद एवं पुलिस विभाग द्वारा संयुक्त कार्रवाई कर बिना मास्क के घूमने वाले लोगों पर चालानी कार्रवाई की जा रही है। लॉकडाउन का उल्लंघन करने वाले दुकानदारों पर भी कार्रवाई की जा रही है। इस दौरान शासन के आदेशों का उल्लंघन करने वाले लगभग 40 दुकानदारों और वाहन चालकों पर चालानी कार्रवाई की गई। एडिशनल तहसीलदार सरोज परिहार ने बताया कि ऐसे दुकानदार जो अभी भी लॉकडाउन के दौरान अपनी दुकान खुली रखते हैं, उन पर कार्रवाई की जा रही है।
बगैर मास्क वालों के खिलाफ में चालानी कार्रवाई की गई है। उनके जो जैसी स्थिति में था, बड़ी गाड़ियों के अलग थोड़े ज़्यादा राशि के चालान काटे गए हैं, छोटी गाड़ियों के थोड़े कम राशि के चालान काटे गए हैं। अभी तो बस यही है कि बगैर मास्क वालों के चालानी कार्रवाई।
अब कोई भी सिटीजन किसी भी काम से आरटीओ दफ्तर जाता है तो उसकी संतुष्टि के लिए कवायद विभाग के वरिष्ठ अधिकारी लगातार काम कर रहे हैं। इसी का एक प्रयास है कि अब लाइसेंस और पंजीयन नवीनीकरण जैसे काम शनिवार और रविवार को भी किए जाएंगे। कई लोग जो कहीं ना कहीं सरकारी या प्राइवेट नौकरी में हैं, उनके लिए वर्किंग डे में लाइसेंस या वाहन पंजीयन के नवीनीकरण के लिए आरटीओ विभाग के चक्कर लगाना मुश्किल होता था।
बहुत ज़्यादा प्रयास हो रहे हैं जिससे जनता के बीच में जो है अपने विभाग की जो छवि है वो काफ़ी और। देखिए, सबसे ज़्यादा
कई बार तो लोगों को इसके लिए छुट्टी तक लेनी पड़ती थी, लेकिन परिवहन विभाग के वरिष्ठ अधिकारी जनता की सुविधा के लिए एक बड़ा परिवर्तन करने जा रहे हैं। इस रविवार को से मध्य प्रदेश के सभी जिलों के आरटीओ कार्यालयों में जनता के लिए यह सुविधा शुरू होने जा रही है। विभाग की माने तो यदि शनिवार रविवार को भी पर्याप्त संख्या में लोग आते हैं तो ये व्यवस्था स्थायी रूप से लागू कर दी जाएगी। इसके लिए जो कर्मचारी रविवार को काम करेंगे उन्हें सुविधा अनुसार किसी और दिन साप्ताहिक अवकाश दिया जाएगा।
बहुत ज़्यादा प्रयास हो रहे हैं जिससे जनता के बीच में जो है अपने विभाग की जो छवि है वो काफ़ी और।
देखिए, सबसे ज़्यादा लर्निंग लाइसेंस और ड्राइविंग लाइसेंस में देखा गया कि बहुत से सिटीजन्स को ऐसा महसूस होता था कि यदि संडे के दिन भी स्लॉटिंग्स कर दी जाए, मतलब समय के कालखंड दे दिए जाएं, तो उनको इस प्रकार के लाइसेंस बनवाने की सुविधा रहेगी। तो इसको दृष्टिगत रखते हुए जो हमारे आयुक्त महोदय हैं, उन्होंने ये निर्णय लिया है कि आगामी दिनों से हम इसको जो है पूरा प्लान करके लागू करने जा रहे हैं।
विदिशा के आनंदपुर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए दुष्कर्म के आरोपी को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। बताया जा रहा है कि आरोपी द्वारा महिला को जबरदस्ती उठाकर ले जाया गया, जिसको करीब 3 महीने तक विदिशा में रखा गया, जहां उसके साथ दुष्कर्म किया गया। किसी तरह महिला ने परिजनों को मामले की सूचना दी। परिजनों ने घटना की जानकारी आनंदपुर पुलिस को दी। सूचना के आधार पर पुलिस ने पहुंचकर पीड़ित महिला को आरोपी के चुंगल से छुड़ा लिया, साथ ही आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि 3 महीने पहले आरोपी महिला को लेकर फरार हो गया था, जिसकी सूचना महिला के पति ने आनंदपुर थाने में दर्ज कराई थी। तब पुलिस ने महिला की गुमशुदगी दर्ज मामले में जांच कर रही थी। वहीं पुलिस ने आरोपी सामसेवक मीणा निवासी कोलापुरा को गिरफ्तार कर लिया।
ग्राम डोडखेड़ा में दिनांक 20/5/20 को एक 30 वर्षीय महिला की गुम होने की रिपोर्ट उसके पति के द्वारा थाना आनंदपुर में की गई थी। महिला से पूछताछ करते उसने बताया कि राम सेवक मीणा, जो कि कोल्हापुरा का रहने वाला है, वो उससे बलपूर्वक धमकी दे करके साथ में ले गया था तथा करीब 3 माह तक उसको विदिशा में पत्नी बनाकर रखा तथा उसका दैहिक शोषण किया।
इस समय कोरोना वायरस महामारी के चलते कई जनप्रतिनिधि इसकी चपेट में आ चुके हैं। वहीं मध्य प्रदेश सरकार के उच्च शिक्षा मंत्री doctor Mohan Yadav corona virus positive पाए गए। उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आने आई है और शिक्षा मंत्री मोहन यादव ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी थी। मेरा कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है, मैं अरविंदो हॉस्पिटल आया हूं। वैसे बाबा महाकाल की कृपा से स्वस्थ हूं। बाबा महाकाल की शाही सवारी में ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ डॉक्टर मोहन यादव लगातार अपनी उपस्थिति दर्ज कराते रहे। उनके साथ कई जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन के आला अधिकारी भी साथ में थे। इसके अलावा स्थानीय नेता भी उनके साथ मौजूद थे। रायसेन जिला जेल में बंद दुष्कर्म का आरोपी 30 वर्षीय मचल सिंह के पेट में दर्द होने के कारण जिला अस्पताल इलाज के लिए लाया गया, जहां एक्सरे करने के बाद के कारण कैदी की हथकड़ी खोल दी गई थी। मौका देखते ही कैदी भाग निकला। इसके बाद वो 500 मीटर दूर जाकर अदालत के पास नाले में कूद गया। उसके पीछे भाग रहे दो आरक्षक भी नाले में कूद गए। उसे धर दबोच लिया गया। थाना कोतवाली में मामला दर्ज कराया गया।
ये जेल बंदी मचल सपेरा गढ़ी गैरगंज थाने के 376 के मामले में जेल में निरुद्ध था। आज दिन में इसके द्वारा पेट दर्द और उल्टी की शिकायत की गई थी, जिसके पश्चात वहां के जेल प्रहरियों द्वारा इसको जांच के लिए जिला अस्पताल लेके आए थे। डॉक्टर द्वारा जांच करने के पश्चात इसका एक्सरे करवाने के लिए बोला था। जब एक्सरे करवा के वो कपड़े पहन रहा था तो उस क्योंकि एक्सरे के दौरान हथकड़ी वगैरह खोली गई थी, तो वो कपड़े पहनते हुए वहां से जेल प्रहरियों से छूट के भाग गया।
चंदेरी में कटरा बाजार में स्थित बैंक ऑफ इंडिया की शाखा में ज्यादातर दिनों में लिंक फेल होने से लोगों को परेशानी हो रही है। पैसे निकालने में भारी परेशानी हो रही है। लोग बैंक के चक्कर लगा रहे हैं। पार्किंग की व्यवस्था अधिकतर ग्रामीण लोग गांव के पैसे निकालने के लिए आ रहे हैं और उन्हें मायूस होना पड़ रहा है। 3-3, 4-4 दिन तक बैंक में लिंक नहीं आती है।
उज्जैन में आई तेज बारिश के कारण एक गरीब परिवार का मकान पानी में ढह गया। बताया गया कि घटिया तहसील में आने वाली ग्राम पंचायत दुटेलिया में 40 वर्षों से निवास कर रहे गरीब परिवार का मकान पानी में गिर गया। पीड़ित परिवार ने कई अधिकारियों के पास गुहार लगाई, लेकिन उन्हें मदद नहीं मिली। लेकिन कहीं भी किसी तरह से जोड़ बटोर कर जब परिवार ने घर बनवाने की कोशिश की तो पड़ोसियों ने पीट दिया। परिवार अब बहुत परेशान है और न्याय की गुहार लगा रहा है।
मकान गिर गया।
अच्छा, हाँ, फिर क्या हुआ?
मकान गिर गया तो बनाने का बोला तो वो मारने आए साहब ने मारे उसे।
तो आपने इसकी शिकायत कहाँ पे करी कि नहीं करी?
थाने पे करी थी साहब।
तो फिर क्या हुआ?
कोई नहीं सुने साहब जी।
अच्छा, ये तहसील और इधर अधिकारियों में और कोई पे?
सब दूर तलाश करी साहब। वहाँ कमिश्नर साहब को गया, बड़ा साहब कहे गए नहीं गया, वहाँ गया कोई।
फिर फिर आप कहाँ पर रह रहे हो?
हम यहाँ बही मारा बही की जगह पर रहे हैं।
प्रकरण ऐसा संज्ञान में आया है, संबंधित व्यक्ति द्वारा तहसीलदार न्यायालय में भी प्रकरण दर्ज करवाया गया है। एसडीएम साहब के द्वारा भी इस प्रकरण को हमारे जनपद पंचायत को प्रेषित किया गया है। संबंधित पीसीओ द्वारा इसकी जांच की जा रही है। संभवतः आज या आने वाले 1-2 दिन में इसका प्रतिवेदन प्राप्त हो जाएगा।
मंडला में एक युवती से गैंगरेप मामले में पुलिस ने 2 आरोपियों समेत 5 अन्य को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि आमाटोला के जंगल में आरोपियों ने वारदात को अंजाम दिया। युवती के रिश्तेदार साथी की शिकायत पर मौके पर पुलिस पहुंचकर आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। मध्य प्रदेश के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए KNewsIndia. नमस्कार।